जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीतू और स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel army GK in Hindi and army running पर। तो दोस्तों, हमने कल बात की थी सामान्य ज्ञान के क्वेश्चनों को, जो कि आपका जो रुड़की पेपर है उसमें जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनको हम सॉल्व कर रहे थे। रुड़की का ये ओरिजिनल पेपर है, तो आप अगर रुड़की से आपने जो ये पेपर दिया है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं इसका भी आप अंदाज़ा लगा लीजिए। और जो लोग नई तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन 16 से 30 तक। तो पहला क्वेश्चन है सामान्य विज्ञान का। तो आप पहला क्वेश्चन क्या है, बंदूक से छोड़ी गई गोली में होती है डॉट डॉट। तो बंदूक से छोड़ी गई गोली में होती है, ऑप्शन है गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा, या फिर इनमें से कोई नहीं, या फिर दोनों गतिज और स्थितिज ऊर्जा। तो इसका सही आंसर है गतिज ऊर्जा आपका सही आंसर है ऑप्शन ए। बंदूक से छोड़ी गई गोली में होती है गतिज ऊर्जा आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है वल्केनाइट्स रबड़ का आविष्कार डॉट डॉट द्वारा किया जाता है। वल्केनाइट्स रबड़ का आविष्कार डॉट डॉट द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन है John Boyd Dunlop, Kirkpatrick Macmillan, या फिर रॉबर्ट विलियम थॉमस, या फिर Charles Goodyear. Charles Goodyear आपका बिल्कुल सही आंसर है। वल्केनाइट्स रबड़ का आविष्कार किसने किया? चार्ल्स गुड ईयर आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, चाय का वानस्पतिक नाम डॉट डॉट है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन बिल्कुल ही आपका नया है, नया क्वेश्चन यहाँ पर है, चाय का वानस्पतिक नाम डॉट डॉट है। तो ऑप्शन है ट्रिटिकम, या फिर कैमेलिया सिनेंसिस, या रूबियासिया, या मैंगीफेरा इंडिका। तो मैंगीफेरा इंडिका ये है आपका आम का हो जाता है, आम का ये वानस्पतिक नाम है मैंगीफेरा इंडिका। तो चाय का वानस्पतिक नाम होगा कैमेलिया सिनेंसिस। तो अगर आपको नोट करना है कैमेलिया सिनेंसिस आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है डायलिसिस का प्रयोग डॉट डॉट के इलाज के लिए किया जाता है। डायलिसिस का प्रयोग डॉट डॉट के इलाज के लिए किया जाता है। तो ऑप्शन है हृदय दुर्बलता, या फिर किडनी के लिए, गुर्दे की निर्बलता के लिए, या फिर मस्तिष्क रोग, ब्रेन अगला है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो डायलिसिस का प्रयोग किया जाता है किडनी। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर है। गुर्दे की निर्बलता आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन है, अस्थायी निकायों के नियम को डॉट डॉट द्वारा खोजा गया। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अस्थायी निकायों के नियमों को डॉट डॉट द्वारा खोजा गया। अस्थायी निकायों के नियमों को डॉट डॉट द्वारा खोजा गया। तो ऑप्शन है L E Waterman, Newton, Archimedes या फिर हेनरिक हर्ट्ज। तो अस्थायी निकायों के नियमों को किसने खोजा? इसका सही आंसर है आर्किमिडीज। ऑप्शन डी आपका सही आंसर है। आर्किमिडीज आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, तो इसमें से बताइए कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन क्या कहता है? निम्नलिखित तत्वों के बीच में ध्वनि सबसे तेज है, किसमें? तो ऑप्शन है स्टील, हवा या फिर जल या निर्वात। तो निम्नलिखित तत्वों के बीच ध्वनि सबसे तेज चलती है, निर्वात, जल, हवा या फिर स्टील। तो ऑप्शन ए आपका स्टील आपका बिल्कुल सही आंसर है। स्टील आपका बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन ए। तो निम्नलिखित तत्वों के बीच ध्वनि सबसे तेज चलती है, स्टील आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहते हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, कार्बन का सबसे कठोर रूप। The hardest form of carbon is, the hardest form of carbon is, carbon का सबसे कठोर रूप डॉट डॉट है। ऑप्शन है हीरा, चारकोल, कोल या फिर ग्रेफाइट। इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर आपका है हीरा। हीरा आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? डाक्टाइलोग्राफी डॉट डॉट का अध्ययन है। डाक्टाइलोग्राफी डॉट डॉट का अध्ययन है। ऑप्शन है फोरेंसिक, लिखावट, कार्बन डेटिंग या फिर फिंगरप्रिंट। तो डाय डाक डाक्टाइलोग्राफी डॉट डॉट का अध्ययन करता है। तो इसका आंसर है फिंगरप्रिंट। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर है, फिंगरप्रिंट। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, लेंस डॉट डॉट से बनता है। लेंस डॉट डॉट से बनता है। लेंस डॉट डॉट से बनता है। तो ऑप्शन है सामान्य ग्लास, पीरेक्स ग्लास या फिर कोबाल्ट ग्लास या फिर फ्लिंट ग्लास। तो लेंस डॉट डॉट से बनता है। इसका सही आंसर है पीरेक्स ग्लास। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी। ऑप्शन सी आपका सही आंसर है फ्लिंट ग्लास। फ्लिंट ग्लास आपका बिल्कुल सही आंसर है। लेंस फ्लिंट ग्लास से बनता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कहता है? खारे पानी की सांद्रता मापने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला उपकरण डॉट डॉट है। खारे पानी की सांद्रता मापने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला उपकरण डॉट डॉट है। तो ऑप्शन है गैल्वेनोमीटर, सेलिनोमीटर, फातोमीटर या फिर पीएच मीटर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है सेलिनोमीटर। खारे पानी की सांद्रता मापने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला उपकरण है सेलिनोमीटर आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, बड़ा ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ग्रीन हाउस प्रभाव मुख्य रूप से वायुमंडल में वृद्धि की वजह से है। तो किसकी वजह से? ऑप्शन है नाइट्रोजन दिया है, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड या फिर ओजोन। ग्रीन हाउस प्रभाव मुख्य रूप से वायुमंडल में वृद्धि की वजह है। तो आप सबको इसका आंसर बिल्कुल ही आता होगा। इसका सही आंसर है carbon dioxide, C O two. Carbon dioxide आपका सही आंसर है, जो ग्रीन हाउस प्रभाव में वृद्धि की सबसे प्रमुख वजह है। अगला क्वेश्चन है, पत्तियों में मौजूद हरे रंग वर्ण को डॉट डॉट कहते हैं। पत्तियों में जो हरा रंग होता है वो किसकी वजह से होता है? तो ऑप्शन है कैरोटीन या फिर फायाकोबिलिन या फिर जंथोफिल या फिर क्लोरोफिल। इसका सही आंसर है पत्तियों में मौजूद हरे वर्णक को क्लोरोफिल कहते हैं। क्लोरोफिल आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, इन्वर्टर एक ऐसा उपकरण है जो परिवर्तित कर सकता है। इन्वर्टर एक ऐसा उपकरण है जो डॉट डॉट को परिवर्तित कर सकता है। तो ऑप्शन है डीसी को डीसी में, डीसी को एसी में, या फिर एसी को डीसी में, या फिर एसी को एसी में। तो इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है डीसी को एसी में। डीसी को एसी में ये परिवर्तित कर सकता है। इन्वर्टर एक ऐसा उपकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, पोटेशियम कार्बोनेट का सामान्य नाम है। पोटेशियम कार्बोनेट का सामान्य नाम डॉट डॉट है। तो ऑप्शन है सिरका, सोडा या फिर पोटास या फिर बेकिंग पाउडर। तो पोटेशियम कार्बोनेट का सामान्य नाम है डॉट डॉट। ऑप्शन इसका सही आंसर है ऑप्शन है सिरका, सोडा या फिर बेकिंग पाउडर या फिर पोटास। पोटास आपका सही आंसर है। पोटेशियम कार्बोनेट का सामान्य नाम क्या होगा? पोटास आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, दो सौ पचानवे केल्विन का तापमान डॉट डॉट के लगभग बराबर होता है। ऑप्शन दिए हैं बत्तीस दशमलव तीन तीन, तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी इकहत्तर दशमलव तीन तीन, ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर है। दो सौ पचानवे केल्विन का तापमान ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर है। तो दोस्तों ये थे आज के पंद्रह क्वेश्चन जो कि सामान्य विज्ञान के क्वेश्चनों को हमने सॉल्व किया। तो ये रुड़की का ओरिजिनल पेपर हमने सॉल्व किया। तो उम्मीद है आपने सारे ही क्वेश्चनों को देखा होगा, किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कैसा पेपर आता है और किस लेवल का आता है। और दोस्तों आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं ये कमेंट करके ज़रूर बताइए। और जिन्होंने ये एग्ज़ाम दिया है उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं, आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। तो ऐसे ही हमारे चैनल से बने रहिए, आपको लगातार ओरिजिनल पेपर भी कराए जाएंगे और आपको भर्ती के बारे में भी नई अपडेट जो भी मिलती है आपको इस वीडियो के, इस चैनल के माध्यम से मिलती है। और दोस्तों आपको टेस्ट पेपर जो भी मतलब इम्पोर्टेंट टॉपिक है खेल से हो तो ऐसे ही आपको कराए जाते हैं। और जो जीडी का मॉडल पेपर है वो भी आपको कराए जाते हैं। साथ ही एन ए टी ए आप जिस भी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए, आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए ओरिजिनल पेपर के साथ। तो thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।